गुट मॉर्निंग प्यारे बच्चों कैसे है आप सब तब प्यारे बच्चों आज हम सब क्या करने वाले हैं आज हम सब करने वाले हैं हिंदी और हिंदी में हम कौन सा पार्ट कर रहे थे हिंदी में हम कर रहे थे पाट चार और पाट चार का नाम क्या है पाट चार का नाम है बड़ा कैसे बनू तो प्यारे बच्चो आज हम इस पाट के कुछ कठिन शब्दों से वाक्य बनाने वाले है तो चलिए प्यारे बच्चो शुरू करते हैं पहला शब्द है आवाज राम रुआसी आवाज में बोला राम रुआसी रुआसी आवाज में बोला रुआसी का क्या मतलब होता है रुआसी का मतलब होता है रोने की राम रोने की आवाज में बोला आवाज से और क्या वाक्य हो सकते हैं? कोयल की आवाज बहुत सुरीली होती है और क्या वाक्य हो सकता है? पायल की आवाज बहुत मीथी है पायल की आवाज बहुत मीथी है प्यारे बच्चों आप सब अपनी तरफ से कोई भी एक अच्छा सा वाक्य बना सकते हैं और क्या बन सकता है आवाज से? चलिए देखते हैं मुझे बच्चों की आवाज बहुत प्यारी लगती है मुझे बच्चों की आवाज बहुत प्यारी लगती है मुझे बच्चों ब अधाच चों बच्चों की आवाज ज ज नहीं है ये ज आवाज बहुत प्यारी आधप यारी प्यारी लगती है अगला शब्द है जूते अब आपको ऐसे वाक्य बनाने हैं जिनमें कौन सा शब्द आता हो? जूते तो चलिए बच्चों देखते हैं कुछ वाक्य वरुन के जूते फट गए वरुन के जूते फट गए वरुन के जूते फट गए सोहन अपने पिता के जूते पहन रहा था कोमल के जूते बहुत सुन्दर हैं कोमल के जूते बहुत सुन्दर हैं रिया के जूते गुलाबी रंग के हैं रिया के जूते गुलाबी रंग के हैं तो प्यारे बच्चों ये थे कुछ वाक्य जूते शब्द से देखते हैं अगला शब्द साइकिल साइकिल सोहन के पिता जी ने उसे साइकिल दिलाई सोहन के पिता जी ने उसे साइकिल दिलाई साइकिल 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 दिलाई मुझे साइकल चलाना बहुत अच्छा लगता है अगला वाक्य है मुझे अपने जन दिन पर साइकल चाहिए जन दिन क्या होता है मतलब आपका वर्ड दे मुझे अपने जन दिन पर साइकल चाहिए देखते हैं अगला वाक्य कल रामू साइकल से गिर गया तो प्यारे बच्चो ये थे कुछ वाक्य साइकल शब्द से हमारा अगला शब्द है खराब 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 देखते हैं खराब से कुछ वाक्य आज मौसम बहुत खराब है आज मौसम बहुत खराब है यह किलोना खराब है यह किलोना खराब है रामू के जूते रामू में बड़ी उकी मात्रा रामू के जूते जूते खराब हो गए रामू के जूते खराब हो गए मेरे पिताजी का फोन खराब हो गया मेरे पिता पिताजी का फोन नहीं फ फोन खराब हो गया तो प्यारे बच्चों आज हमने इस पार्ट के कुछ कठिन शब्दों से वाक्य बनाए है आप सभी बच्चों को इन वाक्यों से कुछ अलग वाक्य बनाने है मतलब जो वाक्य हमने आज कक्षा में किये है आपको वो वाक्य नहीं लिखने है आपको अपने माइन में कोई अच्छे अच्छे वाक्य सोचने है और फिर हर शब्द से एक वाक्य आपको अपनी नोट बुक में बनाना है और आपकी राइटिंग कैसी होगी? आपकी राइटिंग होगी बहुत ही ज़ादा neat and clean उपर वाली मात्रा उपर वाली लाइन में टच नीचे वाली मात्रा नीचे वाली लाइन में टच और छट बिल्कुल सीधी तो चलिए बच्चों घर पर रहें और सुरक्षत रहें धन्यवाद